Hello traders, welcome back to my channel. आज ही हमारा ट्रेडिंग चैलेंज का DAY 51 और कल बहुत ही ज़्यादा साइडवेज मार्केट थी तो मैंने कोई भी ट्रेड प्लान नहीं करा कल। एंड में एक ट्रेड बना था निफ्टी में, बट कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था। वो ट्रेड अगर मैं लेता तो अच्छा प्रॉफिट भी होता, मतलब मैंने एज अ डेमो के लिए ही देखा था एक बार वो ट्रेड लेके, बट एनीवेज वो भी मैंने लिया नहीं था। तो कल कोई भी ट्रेड नहीं प्लान करा मैंने। एंड आज भी सुबह से मार्केट थोड़ी स्लो ही चल रही है, साइडवेज ही। एंड यहाँ पे जैसे निफ्टी सपोर्ट के पास आता है और यहाँ पे हैमर बनाते हैं, आप देख सकते हो। एंड एक बुलिश इंगल्फिंग पैटर्न भी बनाया है, तो दो तीन कंफर्मेशन है। एंड अगर फिफ्टीन मिनट्स पे देखेंगे तो ई एम ए का अच्छा सपोर्ट भी ले रहा है यहाँ से ट्वेंटी ई एम ए का, तो उसके वजह से मैंने अपनी ये वाली एंट्री प्लान करी है। एंड एक ही लॉट रखूँगा मैं इसमें, क्योंकि ऑलरेडी निफ्टी की एक्सपायरी आज। एंड आपको पता है जिस इंडेक्स की एक्सपायरी होती है वैसे तो मैं उसमें ट्रेड करता नहीं हूँ, बट निफ्टी में मैंने इसलिए करा है, एक ही लॉट है एंड रिस्क हमारा मैनेजेबल ही रहेगा। और दो सौ पंद्रह के आसपास तक जाके भी आया ये, नियर अबाउट two hundred to two fifty का प्रॉफिट दिख रहा था मेरे को, बट कोई बुक करना बनता नहीं था वहाँ पे क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं था। एंड प्रीमियम डीके भी बहुत गंदे वाला हो रहा है इस टाइम पे, क्योंकि मार्केट थोड़ी साइडवेज हो चुकी है मेरे ट्रेड लेने के बाद ही। और मैंने गाइस जो अपना स्टॉप लॉस है वो सिस्टम में ही लगा दिया है, आपको पता बहुत कम लगाता हूँ मैं, क्योंकि ये जो लेवल है ये मेक और ब्रेक लेवल है। यहाँ से या तो वन साइडेड अप मूव आएगा अच्छे रिजेक्शन लेके, नहीं तो यहाँ से फॉल भी कर सकते हैं क्योंकि ये लेवल तोड़ रहा है। इसलिए मैं चाहता नहीं कि बेफालतू में कोई लॉस हो और ऊपर से एक्सपायरी है, मौका मिलेगा भी नहीं एग्जिट करने का, इसलिए वन एटी फाइव का ऑलरेडी सिस्टम में लगा दिया है कि पाँच सौ रुपये का लॉस होएगा। एंड ईजिली फोर्टी पॉइंट्स मिल सकते हैं अगर यहाँ से स्पाइक आते हैं अपसाइड। और नियर अबाउट यहाँ पे ये हमारे स्टॉप लॉस के पास आ चुका है। एंड यहाँ पे वन एट्टी फाइव का हमारा स्टॉप लॉस हिट हो चुका है। यहाँ पे इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी थी। और गाइस मतलब मार्केट बहुत ही ज़्यादा स्लो एंड साइडवेज है आज भी और कल भी थी। मतलब लास्ट आप देखोगे previous week Thursday Friday and Monday को एक अच्छा मूव आया, एंड उसके बाद से अब एक दो तीन दिन मतलब साइडवेज एंड सबसे पैसे ले रही है, क्योंकि उस दिन मतलब वन साइडेड मूव थे एंड ईजिली सबने पैसा कमाया। ट्रेंडिंग मार्केट थी उस दिन, मतलब जो नए बंदे उन्होंने भी पैसा कमाया, तो मार्केट ने पैसा तो लेना ही है। और इसके बाद मैं अपना आज का सेकंड ट्रेड प्लान करता हूँ, बैंक निफ्टी का कॉल ऑप्शन। एंड ये वाला ट्रेड जैसे ही फॉल आता है, एक अच्छा फॉल आता है, उसके बाद बैंक निफ्टी सपोर्ट के बाद कंसोलिडेट करते हैं। एंड यहाँ पे हैमर कैंडल बनती है और एक पैटर्न भी बनता है मॉर्निंग स्टार के अप्रॉक्स। एंड फिफ्टी मिनट्स पे भी अच्छी कैंडल बनी, स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल, तो उसके बेसिस पे मैंने अपना ट्रेड प्लान करा है। एंड इस वाले ट्रेड में fifty one thousand six thirty के आसपास मेरी एंट्री हुई है और स्टॉप लॉस मेरा अप्रॉक्स सिक्सटी पॉइंट्स का सिर्फ स्पॉट में, and target one twenty points का, अप्रॉक्स सेवन फिफ्टी तक का मेरा टारगेट रहेगा। एंड गाइज ये वाला जो ट्रेड था ये बहुत ही स्लो स्लो अपसाइड जा रहा था, क्योंकि फॉल एकदम से आते हैं आपको पता है, एंड जो अपसाइड मूवमेंट आती है वो बहुत स्लो आती है, तो धीरे धीरे जा रहा था, उसकी वजह से प्रीमियम डीके भी हो रहा था। एक स्पाइक आया जब ये अप्रॉक्स थ्री एट्टी सेवन का ही लगा इस ऑप्शन ने, नियर अबाउट फोर्टी फाइव पॉइंट्स के आसपास मिल रहे थे मेरे को, बट वही मैंने पूरा टारगेट का वेट करा। एंड आज यही गलती करी, मतलब आज ऐसा दिन नहीं था कि बड़े टारगेट्स मिले, सिक्सटी पॉइंट्स भी बैंक निफ्टी में वैसे बड़े टारगेट तो नहीं है, अगर साठ सत्तर पॉइंट के लिए हम वेट कर रहे हैं, बट एनीवेज वो भी आज नहीं मिल पाए मेरे को, क्योंकि थोड़ी साइडवेज थी मार्केट एंड मार्केट स्ट्रक्चर से अगर आप देखोगे आपको भी पता लगेगा कि बहुत स्लो है, तो इतने बड़े टारगेट्स का वेट करना बनता नहीं था। And forty to forty five points लेकर निकल जाना चाहिए था मेरे को। और बैंक निफ्टी ने वहीं से रिजेक्शन ली सेवन ट्वेंटी के आसपास से, सेवन टेन सेवन हंड्रेड के आसपास रिजेक्शन ली, उसके आसपास एक इन्वर्टेड हैमर बनी। तो उसके बाद थोड़ा और वेट करा मैंने and at the end approx three fifty five के आसपास मैंने यहाँ पे अपना एग्जिट कर दिया, सेलिंग ऑर्डर लगा दिया। थ्री सेवेंटी थ्री के आसपास जब एक स्पाइक आया था दोबारा तो मैं सोच रहा था एग्जिट करूँ, बट वही थोड़ा पाँच दस पॉइंट के लालच के चक्कर में नीचे आ गया, तो मैंने ज़्यादा रिस्क नहीं लिया। थ्री फिफ्टी फाइव के आसपास एग्जिट करा मैंने अपना ये वाला। इवन अगर मैं थ्री एट्टी सेवन के आसपास पहले जो स्पाइक है उसमें एग्जिट करता तो हमारा लॉस भी रिकवर हो जाता, बट वही मैं थोड़ा बड़े टारगेट का वेट कर रहा था और इसमें हमारा लॉस तो ज़्यादा रिकवर नहीं हुआ, सिर्फ और सिर्फ थर्टीन पॉइंट्स ही हमने कैप्चर करी है वाले ट्रेड में। तो वही हम आज का डे यही लॉस के साथ ही क्लोज करना पड़ रहा है हमको, और कोई ज़्यादा बड़ा लॉस नहीं है, सिर्फ और सिर्फ थ्री थर्टी थ्री का लॉस है, ट्रिपल थ्री का कर लेंगे रिकवर। कल भी थोड़ा छोटा प्रॉफिट ही हुआ था। तो मार्केट थोड़ी साइडवेज है तो देख के चलना पड़ रहा है, और अगर हम ऐसी साइडवेज मार्केट में अपनी कैपिटल बचा रहे हैं तो वो भी बहुत बड़ी बात है। और ऐसी साइडवेज मार्केट में मतलब आपको अपने सेटअप के अकॉर्डिंग ही चलना है, अगर कोई ट्रेड बनेगा तो ही लेना है, ज़बरदस्ती कोई ट्रेड लेके लॉस वगैरह करके फ़ायदा नहीं है। अब जैसे कल मेरे सेटअप के अकॉर्डिंग कोई ट्रेड नहीं बना तो मैंने नहीं लिया। मतलब एज ए ट्रेडर यही आपका वर्क होना चाहिए कि चाहे पूरे छः घंटे आप मार्केट के सामने बैठ रहे हो, अगर प्रॉफिट नहीं हो रहा है ना, अगर ट्रेड नहीं बन रहा तो नहीं लेना। तो आज का डे हम यही छोटे से लॉस के साथ क्लोज कर रहे हैं। Thank you.